फाइनली गाइस, फैंस का इंतजार खत्म हो चुका है। फैंस बड़ी बेसब्री से जिस चीज का इंतजार कर रहे थे, बॉलीवुड के खिलाड़ी Akshay kumar और Tiger Shroff की फिल्म Bade Miyan Chote Miyan के ट्रेलर का, फाइनली ये ट्रेलर रिलीज हो चुका है। और दोस्तों यकीन मानिए वाकई एक बड़े बजट की फिल्म थी। फिल्म का बड़ा ट्रेलर है, लगभग साढ़े तीन मिनट से भी ज्यादा का ट्रेलर है। लेकिन दोस्तों पूरा ट्रेलर वाकई आप शुरू से लेकर आखिर तक बिल्कुल भी नजरें नहीं हटेंगी और वाकई ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर है। दिल से सोल्जर, दिमाग से शैतान है हम, बच के रहना हमसे, हिंदुस्तान है हम। दोस्तों ये डायलॉग बड़ा ही शानदार लगा है और खास करके फिल्म का पूरा ट्रेलर एक्शन से भरपूर है। और जिस तरह से एक साइको की तलाश में Akshay kumar और Tiger Shroff साइको बन के जिस तरह से एक्शन करते हुए मैं नजर आ रहे हैं, वो वाकई शानदार है। बैकग्राउंड म्यूजिक कमाल का है और ज्यादातर आपको ये देखने को मिल रहा है कि बहुत बड़े लेवल पर फिल्म को बनाया गया है। फिल्म के ऊपर पैसा भर भर के खर्च किया गया है, यानी कि फिल्म के मेकर्स ने फिल्म को बनाने में कोई भी कसर नहीं छोड़ी है। जिस तरह से हमने ट्रेलर में देखा, मानुषी छिल्लर और सोनाक्षी सिन्हा की भी झलक हमें देखने को मिली, लेकिन Tiger Shroff और Prithviraj Sukumaran और इसके अलावा Akshay kumar को देख के मुझे बहुत अच्छा लगा। फिल्म में जितने भी डायलॉग है, मतलब फिल्म के ट्रेलर में, वो वाकई कमाल के हैं और जिस तरह का एक्शन हमें देखने को मिलना चाहिए था वो एक्शन पूरी तरह से नजर आ रहा है। दोस्तों Tiger Shroff का एक्शन कई बार आपने देखा होगा, ये बस एक ही तरह का एक्शन करते हैं, लेकिन Bade Miyan Chote Miyan में वाकई कुछ अलग किया है Tiger Shroff ने। लेकिन Akshay kumar पुराना खिलाड़ी आपको पूरी तरह से नजर आ रहा है। जहां दोस्तों बाइक वाला सीन, जब हेलीकॉप्टर पर छलांग लगा रहे Akshay kumar, क्या ही मजेदार सीन है भाई। मैं कहूंगा ओवरऑल पूरी तरह से म्यूजिक कमाल का है और वीएफएक्स भी शानदार है और भाई डायलॉग से लेकर एक्शन तक मुझे सब कुछ बढ़िया लगा है। मतलब साढ़े तीन मिनट से ज्यादा का ट्रेलर है, लेकिन एक सेकंड के लिए भी ऐसा नहीं लगा कि भाई घटिया है। भाई मैं कहूंगा कि ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर है। दोस्तों आपकी जानकारी के लिए मैं आपको बताता चलूं कि ईद के खास मौके पर रिलीज होने जा रही है फिल्म Bade Miyan Chote Miyan, जो कि एक एक्शन थ्रिलर फिल्म है जिसको डायरेक्ट कर रहे हैं अली अब्बास जफर। और दोस्तों फिल्म को प्रोड्यूस किया है जैकी भगनानी, वाशु भगनानी और दीपशिखा देशमुख ने। और फिल्म में हमें Akshay kumar के साथ Tiger Shroff, Prithviraj Sukumaran, सोनाक्षी सिन्हा, मानुषी छिल्लर अहम किरदारों में नजर आ रहे हैं। और दोस्तों अगर मैं फिल्म के बजट की बात करूं तो साढ़े तीन सौ करोड़ रुपए से भी ज्यादा के बजट में ये फिल्म बनी है, लेकिन फिल्म रिलीज होने से पहले ही कई बड़े रिकॉर्ड तोड़ने वाली है। और रिलीज के बाद तो ये देखो, मैं एक ही बात मैं आपसे कहूंगा कि Akshay kumar के करियर की सबसे बड़ी फिल्म बनने जा रही है। Akshay kumar की अभी तक कुछ फिल्में हैं जिन्होंने 200 करोड़ का आंकड़े को पार किया है। अभी तक इनके खाते में जो इंडिया के अंदर 300 करोड़ की कोई फिल्म नहीं है, 400 करोड़ की कोई फिल्म नहीं है, 500 करोड़ की कोई फिल्म नहीं है, लेकिन सारे सपने पूरे कराने वाली है फिल्म Bade Miyan Chote Miyan. ये आप 100% लिख के ले लो, जिस तरह का सोचा था उससे कई गुना ज्यादा बढ़िया निकला और भाई बिल्कुल ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर है। और वाकई ये फिल्म मुझे लगता है कि सिर्फ इंडिया के अंदर 500 करोड़ रुपए से ज्यादा और पूरे वर्ल्ड में कम से कम एक हजार करोड़ से भी ज्यादा की कमाई ये फिल्म पूरे वर्ल्ड में करने वाली है। अब दोस्तों जल्दी ही फिल्म को रिलीज किया जाएगा क्योंकि 10 अप्रैल को ये फिल्म रिलीज होनी है, लेकिन बहुत ही जल्द फिल्म की एडवांस बुकिंग शुरू कर दी जाएगी। हालांकि Bade Miyan Chote Miyan के सामने अजय देवगन की मैदान भी होगी, लेकिन देखने वाली बात होगी कि क्या होता है। लेकिन मुझे लगता है कि Akshay kumar की Bade Miyan Chote Miyan यहाँ पे बहुत कुछ बड़ा करने वाली है। लेकिन फिर भी आपको कैसा लगा है ट्रेलर और कितना इंतजार कर रहे हो फिल्म Bade Miyan Chote Miyan का, कमेंट में एक बोल जरूर लिखिएगा फिल्म Bade Miyan Chote Miyan के लिए।